दोस्तों डिस्कस करते हैं हम लोग आज unit two western political thought. तो साथियों पिछला जो वीडियो था उसमें मैंने आपके लिए बताया हुआ था यूनिट वन की पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में, जिसको बहुत सारे लोगों ने देखा, और उसके बाद मैं आज आज आपके लेकर आया यूनिट टू का वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट। दोस्तों टाइम वेस्ट ना करते हुए डिस्कस करते हैं, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि the history of political philosophy has been identified with the history of the quest for. The history of political philosophy यानी कि जो पॉलिटिकल फिलोसफी की हिस्ट्री है वो आइडेंटिफाई मतलब पहचानी जाती है किस बात से, तो जस्टिस से, लिबर्टी से, पावर से या ऑर्गेनाइजेशन से। तो ऑब्वियसली दोस्तों आप लोग समझते हैं कि आप पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं आपके यूजीसी नेट एग्जाम के लिए, तो ऑब्वियसली पॉलिटिकल फिलोसफी रिलेटेड है पावर से, because political science ही जुड़ा हुआ है किससे, पावर से। बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Socrates was a Greek. Socrates Greek के क्या थे? सिंगर थे, कंपोजर थे, पोइट थे या फिलोसोफर थे? तो दोस्तों वो थे फिलोसोफर। तो I hope आप लोग जानते होंगे कि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, मगर दोस्तों कई बार क्या होता है कि इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो मैं आपके लिए आज का जो वीडियो से मिक्स टाइप के क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, जिसमें आपके लिए कुछ ईजी बताऊँगा, कुछ टफ भी बताऊँगा। तो देखिए इस थर्ड क्वेश्चन क्या है, who is the student of Socrates. Socrates के स्टूडेंट का नाम क्या है? एरिस्टोटल, प्लेटो, एरिस्टोफेंस या नन ऑफ these. तो दोस्तों दुनिया जानती है तो यार आप तो जानते ही होंगे, तो करेक्ट आंसर है आपका प्लेटो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर है, who is the contemporary of Socrates. Socrates के कंटेम्प्रेरी मतलब जब सोक्रेटिस थे तो उनके टाइम पर और कौन से फिलोसोफर थे इन चार ऑप्शंस में से। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा हमारा एरिस्टोफेंस जो थे वो कंटेम्प्रेरी थे सोक्रेटिस के। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फाइव की। अकॉर्डिंग टू प्लेटो, प्लेटो के अकॉर्डिंग सोक्रेटिस के फादर कौन थे? तो दोस्तों प्लेटो के अकॉर्डिंग सोक्रेटिस के फादर थे सोफ्रोनिस्कस। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया साथियों। यहाँ तक बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सोक्रेटिस सेज that, Socrates कहते थे कि all that the soul endures if directed by ends happiness. तो उनका कहना था कि ऑल that the soul यानी कि जो सारी आत्माएं हैं वो डायरेक्टेड होती हैं, प्रसन्न होती हैं किसके द्वारा? वर्च्यू, विजडम, प्रॉफिट्स या ट्रुथ। तो करेक्ट आंसर है विजडम। विजडम के द्वारा सारी आत्माएं जो हैं एंड्योर्स होती हैं, हैप्पीनेस होती है। बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर है हमारा seven. In Plato's state the government is run by. Plato ने जो स्टेट का सिद्धांत बताया हुआ है उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट में कौन होना चाहिए, गवर्नमेंट किसके द्वारा रन की जाएगी? वर्कर्स के द्वारा, सोल्जर्स के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूंट के द्वारा। और दोस्तों मेरे प्रीवियस वीडियो मैंने आपके लिए बताया था ये क्वेश्चन, ये है आपका करेक्ट आंसर फिलोसोफर। बात करते हैं साथ ही नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट है, according to the philosophy of Plato the fundamental character of philosopher is.
प्लेटो की फिलोसफी के अकॉर्डिंग फिलोसोफर का एक फंडामेंटल कैरेक्टर क्या होना चाहिए? उसके अंदर करेज होना चाहिए, विजडम, एपेटाइट। तो दोस्तों करेक्ट आंसर है विजडम। बात करते हैं साथ ही क्वेश्चन नंबर नाइन की। True knowledge exist in knowing that you know nothing, said by. True knowledge वही होता है जिसमें जो आप कुछ ना जाने, तो मतलब सच्चा ज्ञान वही है जिसमें हम कुछ भी नहीं जानते हैं। तो ये एक स्टेटमेंट दोस्तों किसके द्वारा कहा गया है? तो स्टेटमेंट कहा गया है सोक्रेटिस के द्वारा। Socrates was awarded punishment. Socrates को जब पनिशमेंट दिया गया वहाँ की गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो पनिशमेंट क्या था? तो डेथ है, फाइन है, बैनिशमेंट फ्रॉम एथेंस है, या इम्प्रिजनमेंट फॉर थ्री इयर्स है। तो दोस्तों सोक्रेटिस को डेथ यानी कि मौत की सज़ा दी गई थी और मौत में उनको क्या दिया गया था? जहर दिया गया था, पॉइजन दिया गया था उनको। ये आपके लिए ध्यान रखना है। बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर इलेवन की। सोक्रेटिस के अकॉर्डिंग the soul is, Socrates के अनुसार आत्मा क्या है? आत्मा इमोर्टल है, मतलब नश्वर है। तो दोस्तों ये आपका इलेवेंथ क्वेश्चन हो गया। अब साथ ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आपको समझ में आई इन क्वेश्चंस को देखते हुए कि मैंने आपके लिए सोक्रेटिस, प्लेटो के मिक्स्ड क्वेश्चन दिए हैं। तो आपके लिए प्रीवियस वीडियो में, इस वीडियो में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस मिले हैं जो बेसिकली आपके पॉलिटिकल थिंकर्स के हैं, ये जो है आपके पॉलिटिकल थॉट्स रिलेटेड हैं। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो एंशिएंट पॉलिटिकल थिंकर्स थे उनके ये क्वेश्चंस आपको मैंने अभी तक बताए हुए हैं। अब जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यहाँ से मैं थोड़ा सा आपके लिए समझाना चाहूँगा जो हमारे मीडिएवल और जो मॉडर्न वेस्टर्न थिंकर्स हैं उनके बारे में कि उनके क्या-क्या थॉट्स रहे, उन्होंने क्या-क्या विचार दिए, ये हम लोग समझते हैं। तो डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या लिखा हुआ है। Who said, किसने कहा, each person possesses an inviolability founded on justice that even the welfare of society as a whole can not override. किसने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को जस्टिस चाहिए, एक वेलफेयर सोसाइटी के लिए जस्टिस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट था नो डाउट जॉन रॉल्स का। तो यहाँ पर आपके लिए आंसर दिया हुआ है जॉन रॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों हमारा, who was the founder of utilitarianism. Utilitarianism के फाउंडर कौन है? तो दोस्तों जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और जो बिल्कुल बेसिक समझना चाहते हैं, क्योंकि मेनली मैंने बेसिक क्वेश्चन को भी ट्राई किया हुआ है आपके साथ। हाँ, बीच में मैं कुछ टफ क्वेश्चंस आपके लिए दे देता हूँ, लेकिन मेनली मेरा टारगेट है कि आप बेसिक को ध्यान रखें। तो दोस्तों फाउंडर कौन है बेसिकली यूटिलिटेरियनिज्म का? तो बेंथम है, जेम्स मिल है, डेविड ह्यूम है या प्रिस्टले हैं। तो करेक्ट आंसर है डेविड ह्यूम। बात करते हैं हम लोग साथ ही क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। Which one of the following writings are not written by Mao.
माओ के द्वारा इनमें से कौन सा डॉक्यूमेंट या कौन सी बुक नहीं लिखी गई है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है आपका new democracy, option number B है on coalition government, option number D है ऑन पीपल्स डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप और एक है आपका पीपल्स वॉर। तो आपको इस क्वेश्चन की बहुत प्यारी ट्रिक बताता हूँ मैं। माओ का यदि क्वेश्चन आता है कि कौन सी बुक उसने लिखी और नहीं लिखी हुई है, तो सिंपल आप ध्यान रखिएगा कि जो माओ है उसमें जब आप किसी वर्ड के आगे जब आपके लिए ऑन मिल जाए तो आप सिंपल समझ जाइएगा कि ये माओ की लिखी हुई बुक है। तो मतलब मोस्ट ऑफ द बुक्स, यदि आप बुक्स की लिस्ट देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा माओ की मोस्ट ऑफ द बुक्स जो हैं उनके आगे ऑन लगा हुआ है। तो ये हम एक ट्रिक की हेल्प से समझ सकते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 15 है, why did Gandhi go to South Africa? Gandhi ji South Africa क्यों गए थे? तो यार यदि आपको ये क्वेश्चन की बात करूँ तो ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है, लेकिन कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है एग्जाम में। हमारे पास ऐसे चार चार ऑप्शंस आते हैं और वो भी इस तरह से लेंथ स्टेटमेंट आते हैं। तो दोस्तों करेक्ट आंसर है इसका कि वो एक गुजराती बिजनेसमैन के केस को लड़ने के लिए गए थे साउथ अफ्रीका। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की, who founded the Mexican Socialist Workers Party, जिसको बाद में मैक्सिकन कम्युनिस्ट पार्टी भी कहा गया। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है M N Roy. M N Roy ने मैक्सिकन सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी की स्थापना की थी। बात करते हैं अब हम एक क्वेश्चन 17 की जो सावरकर से संबंधित है। तो वीर सावरकर ने कहा है कि what were the three fundamental bonds that united the Hindus. हिंदुओं को ऐसे तीन इंपॉर्टेंट बॉन्ड्स क्या हैं यूनाइट रख सकते हैं, territory, race, culture. Option number B है टेरिटरी, पॉपुलेशन, सॉवरेनिटी। सी है टेरिटरी, गवर्नमेंट, इंटरनेशनल रिकॉग्निशन और डी है नन ऑफ द एबव। तो दोस्तों सावरकर का हिंदुत्व का विचार है, आप सभी जानते हैं। तो सावरकर ने ऑप्शन नंबर ए जो है उससे रिलेटेड है, यानी कि टेरिटरी, रेस और कल्चर की वकालत सावरकर ने की हुई है। बात करते हैं साथ में क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 आपसे बोल रहा है कि the idea of participatory democracy originates with, जो पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी का आइडिया है ये इनमें से चार लोगों में से किन्ने, किस पर्सन ने इस आइडिया को दिया हुआ है। तो आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों रूसो। रूसो ने वकालत की है पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी की। और क्या क्या किया है रूसो ने, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। रूसो ने पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी की बात की हुई है, रूसो ने रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की बात की है। इसके अलावा रूसो ने जो है थ्री लेवल्स होते हैं गवर्नमेंट के, यानी कि एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी। और दोस्तों रूसो ने केवल टू लेवल्स बताए हुए हैं गवर्नमेंट के। इसके अलावा रूसो को थिंकर ऑफ इनलाइटनमेंट भी कहा जाता है। तो ऐसी कई तरह की हैं दोस्तों, आप रूसो के बारे में ध्यान रख सकते हैं। रूसो से क्वेश्चंस यूजुअली बनते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। क्वेश्चन नंबर 19 है, Plato describe the working of the human mind by. Plato ने डिस्क्राइब किया हुआ है कि जो ह्यूमन माइंड है वो कैसे काम करता है। तो ह्यूमन माइंड की वर्किंग के बारे में प्लेटो ने जो सिद्धांत दिया हुआ है उन सिद्धांतों में ये गिवन तीनों सिद्धांत काम करते हैं, यानी कि एलिगरी ऑफ द केव भी ह्यूमन माइंड की वर्किंग से रिलेटेड है, metaphor of the dividend line भी ह्यूमन माइंड की वर्किंग से रिलेटेड है और डॉक्ट्राइन ऑफ फॉर्म भी ह्यूमन माइंड की वर्किंग से रिलेटेड है। तो दैट इज़ वाई दोस्तों करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। बात करते हैं साथ ही क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, who among the following regarded Buddhism as a moral and tolerant alternative to Marxism. किसने कहा है कि मार्क्सिज्म जो है उसके ही जैसा एक मोरल और टॉलरेंट तरीका हो सकता है। तो दोस्तों बुद्धिज़्म के बारे में सबसे ज़्यादा जो विचार दिए हुए हैं वो दिए हुए हैं बी आर अंबेडकर ने।